चैनल पर आपका एक वर्फिश शागत करते हैं और आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है बिकाज आज हम इसमें सारे डाउट्स किलियर करने वाले हैं आपको कि कितने रैंक तक आपको बुलाया जाएगा कितने रैंक तक नहीं बुलाया जाएगा सारी कोईरी आज हम बिल्कुल किलियर कर देंगे ठीक है आज तक ये इंफर्मेशन आपको किसी ने नहीं दिया होगा बट आज ये इंफर्मेशन आप तक हम देंगे राइट एक important बात ये है सबसे important बात किया है कि आज साम 7 बजे हम अपने YouTube चैनल पर live आएंगे तो आप लोग अगर कोई भी doubt आपका unclear है तो आप वहाँ पर live season live chat में आप पूछ सकते हैं और आपके comments का reply हम अच्छे से दे देंगे जिससे आपको कोई भी doubt पर जो है सक ना बचे right तो वहाँ पर आप जो है clear कर सकते हैं सारे doubts आज साम 7 बजे notification में भी नहीं जाये किसी के पास तो आपको 7 बजे बिलकुल आना है याद रखना है ठीक है तो देखो आप लोग काफी होसियार बच्चे हैं और BSC biology group वाली ये merit list आप download कर दिये हैं जो बच्चे नहीं कर पाए हैं वो telegram channel से हमारे ले सकते हैं by the comment कमेंट करने दोरा हैं ठीक है बट आपको कुछ चीजें समझना पड़ेगा before कि जैसे हम rank आपको decide करेंगे उस प्रकार से तो इस चीज़ को आपको अच्छे समझ लेना चाहिए तो आप देख सकते हैं कि जैसा कि हमने बताया था कि 168 marks इस लड़की के है rank 1 ठीक है ना तो इसका लगभग 84 question सही था है ना तो हमने कहा था 60 plus एबब अगर है तो admission हो गया नहीं होगा तो आप देख सकते हैं इस merit list में अगर हम उपर से नीचे जाएं और इधर स्वारी EWS rank भी लिखी है PH rank लिखा है PF rank OP rank final index सब लिखा है तो हम ये आप देख लिए हैं अपना अपना जान लिए हैं कि आप किस category से बिलांग करते हैं तो अगर आप हम इससे सबसे नीचे जाते हैं तो आप एक चीद देखेंगे कि यहां पर एक बच्चे के marks क्या है 18 marks है sorry 0 marks है sorry 18 marks है और इसका total जो है अगर हम कहें तो rank कितना है अठाइसो सरसट यानि 2867 अठाइसो सरसट इसकी rank है तो इसका मतलब total applicant BA के कितने थे बताइए अठाइसो अरसरसट है ना तो इस लगभग हमारा 2900 बच्चा इसमें अपलाई किया है हर एक point को आपको clear करना है क्योंकि हम बिल्कुल doubt आपके clear कर देंगे तो चलिए आपको हम बताते हैं कितना आरच्छन मिलेगा कितने EWS वाली जिनकी rank है वो बच्ची कितने first list में आएंगे ठीक है तो भाया इसको अच्छे से समझी है यहाँ पर हमने download किया है लखनो उन्वेस्टी UG मतलब undergraduate admission का voucher guidelines तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जियो विग्ञान मतलब biology विग्ञान मतलब biology ग्रूप वाले जो बच्चे हैं वो अपना क्या-का combination ले सकते हैं और total seats उनक इने combination से आप कर सकते हैं और आगे इन में seats भी लिखी हैं सबसे ज्यादा seats क्या है chemistry, botany, zoology में तो 190 seats अगर इसमें हमको लेना है तो कितनी rank तक हमको बुलाया जा सकता है इस चीज को हम clear करेंगे तो आप इन total seats को आप add कर लीजिए आपने देखा क्या कि 2900 बच्चे मतलब 28 666 बच्चे और 280 feet हैं उसी में भी आप देख सकते हैं कि कितना reservation है इस चीज को पहले आप देखिएगा थोड़ा सा थोड़ा सा इस पर फोकस कर लीजिएगा ये लिखा है weightage और ये लिखा है reservation policy तो इस चीज को आप देख लीजे जो NCCO गरा बच्चे लिए हैं उनका कितना percentage है बस हमको मेन मुद्दा हमारा क्या reservation जो maximum है तो SC वालों का 21% है 21% और जो बच्चे ST हैं उनका 2% है OBC 27% है EWS मतलब economically weaker section वाले जो बच्चे हैं उनका 10% तो बाकी जितना बचा इसको हम total करेंगे percentage को तो कितना हैगा ध्यान से समझ लेना इस बात को है तो total हो जाएगा हमार 60 है ना अब देख भी सकते हैं तो बचा क्या हमारा 40 तो 40% जो है वो हमारे जर्नल वाले बच्चे हैं जो किसी भी category से नहीं simply वो जर्नल गए हैं तो अगर हम 280 seats का 280 seats का अगर हम कितना निकाले 40% निकाले जो बच्चे जर्नल वाले हैं 40% अगर निकाले तो हम 280 बच्चा 100 कर हैं तो simply जब इसको हम simplify करेंगे तो यह लगभग हमको मिल जाएगा अर्चको 32,3,4,8,3,4,8,3,11 लगभग 112 बच्चे फर्स्ट लिस्ट में बुला लिये जाएंगे एक important बात है वो अभी हम बतायेंगे आपको अच्छे सुनना है ठीक है seats हमने बताया था भी 280 हैं और यहा तो first जो मेरी लिस्ट होगी मेरी लिस्ट यहां तीन निकलेंगी first मतलब स्वारी cut-off लिस्ट यहां पर तीन निकलेंगी एक पहली cut-off होगी जिसमें 112 बच्चे तक बुला लिया जाएगा और अगर हम 10% इसका निकाले तो आपके अगर अगर जो है आपका जर्नल 112 रैंक तक है तो आपका admission confirm है और जो EWS वाले बच्चे हैं वो कह रहे हैं कि सर हमारी rank कितनी admission confirm होगा कि नहीं होगा तो भाईया 10% EWS यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है 280 का अगर हम 10% निकाले तो 28 बचेगा तो अगर EWS कटागरी से आपकी 28 तक rank आती है मतलब 28 तक rank है तो आपका admission confirm है बट एक condition है वो important बात है वो अभी हम बता रहें जश्ट अभी जो हम करें उसी जो फोकस करो जो बच्चे OBC के हैं तो OBC वालो बच्चों से अगर हम कहें 280 का बहिया कितना निकाल लो 27% है ना 27% अगर हम निकाल लेते हैं तो आपको मालूम है कि कितना हो जाएगा लबहग व ठीक है तो आप इतनी चीज आपको चीज मालूम हो गई ठीक है तो और एक चीज क्या है कि यहां पर जैसा बताए कि एक रेंक जिस बच्चे की है तो वह बच्चे क्या गरते हैं छूड़ देते हैं कालेज और चले जाते हैं नहीं लेते हैं यहां तो जो बच्चे लेंगे वो आप सेकंड लिस्ट में पा जाओगे तो हमने कंफर्म करने के लिए हमने बता दिया कि जर्णल की अगर 112 रैंक है अगर जर्ण अगर EWS से आपकी 28 तक रैंक है तो आपका कंफर्म है उसके बाद में कंडिशन और हम बता रहे हैं कि जो बच्चे छोड़के चले ज लेंगे तो वो उनको सेकंड लिस्ट में डिमिशन मिल जाएगा तो अगर आपकी 200 रैंक जर्णल वाले और OBC वाले 100 रैंक और EWS वाले 50-60 रैंक तक और SCST वाले अपना उसी में एड कर लें तो अगर ऐसा कुछ है तो आपके डिमिशन हो सकते हैं बट कंफर्म हमने बता द हैंगे कि कुछ दिन के बाद कि सर्फ लिस्ट में हमारा आपने कहा था 58 तक और उसमें 56 नहीं आया तो भाईया एक दो इधर इधर हो सकता है हो सकता है और ना बुलाना चाहें इतनी जल्दीन तो आगे का प्रिसीजर हम इंटर्स वर्ड चैनल के माध्यम से आपको बता दे हैंगे क्या है तो आज की इस वीडियो में हमने तुमको सारे डूट के लियर किया रैंक के लिए ठीक है फिर भी अगर कोई डॉट्स हो तो आप कमेंट करके हम उसके पूछ सकते हैं और हाँ आज साम को साथ बजे लाइव हम जरूर करेंगे तो उसको आप जरूर अटेंड करिए क्योंकि वहाँ पर आपके हम सारे डूट्स क्लियर कर देंगे क्योंकि पता नहीं आपके दिमाग में बहुत सारे डूट्स होते हैं वो डूट्स हम यहां नहीं क्लियर कर साथ